सद्ग्रु मेरे दोस्ट का अकसिरेंट हो गया और उसका दिल धड़कना बंद हो गया, उसे बिजली का जटका देने वाली मशीन से जिन्दा किया गया और अब वो कोमा में है, कोमा में इनसान के मन और शरीर में क्या होता है? अगर किसी का accident हो गया और वो निश्क्री पड़ गये तो ये मत सोचेगा कि वो मर गये थे और उन्हें वापस ले आए गया, ये सच नहीं है हुआ बस इतना है कि ये हो सकता है, प्राणशक्ति को इतना जटका लगा हो कि ये भीतर से ज़ादा बाहर की और प्रोजेक्ट हो गई है अब ये सोच रही है कि जीना है या नहीं ये कोई philosophy का सवाल नहीं है, ये practical सवाल है कि क्या शरीर जीने के लिए उतना fit है या नहीं है इसलिए अगर इसने जीना चुन लिया, तो ऐसा medical staff की वज़े से नहीं है हाँ, वो इसमें मदद कर सकते हैं, वो सहायता कर सकते हैं लेकिन ये जीवन है जो रुकने का फैसला करता है, क्योंकि शरीर अब भी उसके रहने लायक है शायद medical staff शरीर को थोड़ा और जादा रहने लायक बना दें जो कि उनकी मदद के बिना नहीं हो पाता, ये बिलकुल संभव है तो उनकी मृत्यू नहीं हुई थी, वो रहूं या ना रहूं की हालत में थे वो भीतर के मुकाबले बाहर की और जादा projected हो गए अब भी आप थोड़े से ही बाहर की और projected हैं पर ज़ादातर अंदर की और projected हैं एकसिडन्ट की घड़ी में हो सकता है कि वो बाहर की और ज़ादा projected हो गए और थोड़े से अंदर की और projected रहे उनके मर जाने के बाद भी ये सब कुछ खत नहीं हो जाता अगर आपको यह ना पता हो हम इस पर कई बार बात कर चुके हैं 11 से 14 दिनों तक एक मृत शरीर के नाखून और उसके बाल और सब कुछ बढ़ते हैं क्योंकि जान धीरे धीरे जाती है यह अचानक बाहर नहीं निकल जाती है इसलिए आप किसी को आध्यात्मिक तोर पर मुर्दा घोशित नहीं कर सकते कम से कम मेडिकल मृत्यू के 14 दिनों बात तक तो ऐसे कुछ देर के लिए रहूं या ना रहूं के असमंजस के बाद आपने कहा रहना है लेकिन यह शरीर केवल बिस्तर पर लेटने के लायक है उठने और चलने या ऐसा कुछ करने के लायक नहीं रह गया है जैसा कि एक आदमी आउरत से उमीद की जाती है मैं ऐसा किसी का आप मान करते वे नहीं कह रहा हूं मैं चाहता हूँ आप इसे एक सब्जेक्ट के तौर पर देखें एक भावनात्मक चीज के तौर पर नहीं नहीं तो आप इसे सही तरीके से नहीं समझेंगे तो अगर आप इसे निश्क्री होना कहते हैं तो ये दो तरह की होती हैं एक है बस ये शरीर चला गया है लेकिन फिर भी दिमाग के अंदर सब कुछ सक्री है इससे बहुत सारी तकलीफ हो सकती है क्योंकि वो देख सकते हैं, सुन सकते हैं, सूंग सकते हैं, समझ सकते हैं लेकिन कुछ भी करने की खिशमता नहीं है बात करना उनके लिए सबसे आखरी चीज है वो उटकर चलना फिर ना चाहते है वो रिस्पॉंड करने में सक्षम नहीं है शरीर निश्क्री हो गया है लेकिन दिमाग अब भी सक्री है एक दूसरे तरह की हालत होती है जहां शरीर काफी हद तक ठीक हालत में है इस इस दिमाग को संभाले रखने के लिए जरूरी भौतिक संरचना विखर गई है कुछ है जो तूट गया है इसलिए मन को रहने के जगा नहीं मिल रही है तो वो काम नहीं कर सकता लेकिन दिमाग के सूक्षम पहलू आब भी सक्री है सिर्फ वो दिमाग जिससे आप चीजें समझते हैं वो दिमाग जिससे आप निरने लेते हैं वो दिमाग जिससे आप भेद कर सकते हैं वो बंद है वो बंद हो गया है लेकिन दूसरा दिमाग जो सिर्फ अचेतन या दाश्त पर चलता है वो अब भी है अगर वो ना हो तो शरीर जंदा नहीं रह सकता इसलिए अगर कोई व्यक्ति एक जगा पर बहुत लंबे समय तक लेटा रहे बिना इस अंतर करने वाले दिमाग के तो हो सकता है वो धीरे धीरे उस याददाश्ट की अचेतन प्रक्रिया के बारे में जागरूख हो सकता है जो उसके भीतर घटित होती रहती है जिसकी वज़े से सब कुछ चल रहा है ये बिल्कुल संभव है मैंने ऐसे लोगों के साथ जादा समय नहीं बिताया है एक या दो बार जब मैंने देखा तो मुझे लगा कुछ है जो हो रहा है ऐसा लगता है कि उनके पास दिमाग नहीं है लेकिन बहुत धेर सारी गदिविधियां हो रही है तो दिमाग की आचेतन प्रक्रिती हो सकता है कि एक तरह की जागरूखता में आ गई है क्यूंकि चेतन मन अंतर करने वाला दिमाग जा चुका है तो शायद दूसरा हिस्सा प्रत्यक्ष हो गया है जिसके बारे में आमतोर पर जादातर लोग जागरूख नहीं होते तो हो सकता है कि उनको कोई सक्री पीड़ा नहूँ लेकिन हो सकता है कि किसी तरह की स्थब धवस्था हो जिसका काफी लोग आनंद लेते हैं बहुत आनंद लेते हैं लोग शराब क्यों पीना चाते हैं वो ड्रग्स क्यों करना चाते हैं क्यों वो सूरज निकलने के बाद भी विस्तर में पड़े रहना चाते हैं, क्योंकि उन्हें ये पसंद है, और वो ध्यान क्यों करना चाते हैं, उन्हें ये पसंद है, आप समझे, चेतन और अचेतन के बीच में जूलना, ऐसे इस बौडर लाइन पे, वो इसके उपर नाचना पसंद करते हैं, तो शराब, ड्रग्स, नींद, सुस्ति, अत्यधिक खाना, सिक्शुलिटी, ये सारी चीजें आपको ये थोड़ा सा सीमा पर होने का स्वाद देती हैं, जब आप न यहां हैं न वहां, तो असल में अगर उनका दिमाग बस ये अंतर करने वाला द दिमाग बंध हो जाए, तो वो असल में एक बहुत बढ़िया जगा पर हो सकते हैं, बस जूल रहे हैं, कोई जिंजट नहीं, करने को कोई काम नहीं, कुछ नहीं, अगर आप उनके शरीर को आराम में रखें, अगर आप ध्यान रखें कि उन्हें बिस्तर पे रहने से कोई घाव अगेरा ना हो जाए, तो असल में वो शायद एक बड़ी आरामदा एक जगा में हो, भुगत्ता कीवल वही है, जो असल में भुगत्ता है, वो जिसका शरीर निश्क्री हो गया है और दिमाग पूरी तरह सतर्क और सक्री है, अब ये व्यक्तिकश्ट भुगता है, हा अध्यात्मी कुरूप से, क्योंकि अब इन सारे लोगों के समस्या ये है, ये सब आप घंटों बैट कर ध्यान करने के लायक हैं, उनकी इकलौती परिशानी है, ये उनके कमभख्त पैर और पीठ, अगर उनके पास ये नहोते, तो वो ऐसे ही कई दिनों तक बैठे रहते, ह तो ये सारी प्राब्लम उनके लिए दूर की जा चुकी हैं, ना पैरों में समवेधना है, ना पीठ में कोई समवेधना है, अगर वो इस थिती में पहुँच गए, जो कि मेरा मानना है, वो पहुँचेंगे, अगर मैं उनके साथ थोड़ा सा समय बिताओं, तो मैं आपको पता दूँगा कि वो वहाँ पहुच गए हैं या नहीं, अगर वो इस पर पहुच गए, तो ये आध्यात्मीक रूप से सबसे ज़्यादा सहायक हो सकता है, शरीर नहीं है, लेकिन दिमाग सतर्क है, वाह, ये एक साधक का सपना है, शरीर ही तो है जो आपको परेशान कर र आपके पास एक शरीर नहों पर एक सतर्क दिमाग हो, ये एक बहुत अच्छी बात है, लेकिन काफी सारे लोग इसे भयानेक रूप से भुगतते हैं, क्योंकि वो पूरा जीवन हमेशा किसी और के साथ अपनी तुलना करने में लगे रहते हैं, कोई चल रहा है तो उन्हें तकलीफ होगी, कोई बात कर रहा है तो उन्हें तकलीफ होगी, वो चल नहीं सकते, वो बोल नहीं सकते, वो वो नहीं कर सकते जो कोई और कर रहा है, इसलिए उन्हें तकलीफ होगी, अब भी, जब सब कुछ ठीक है, लोग कश्ट में हैं, क्योंकि किसी के पास 10 लाख बन सकती है, कोई शरीर की प्राब्लम नहीं है, दिमाग पूरी तरह सतर्क है, हम उन्हें दिक्षा दे सकते हैं, मैं ऐसा उनकी हालत को लेकर अपमान करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, असल में ये उनके लिए बहुत अच्छा काम कर सकता है, उनके लिए, अगर इसके अलाव मेडिकल पेशवार लोगों के द्वारा कुछ नहीं हो पा रहा है, तो ये उनके लिए अद्भूत रूप से काम कर सकता है, बस लेटना है, दिमाग लगातार सतर्क है, ये चमतकार कर सकता है, मैं इस तरह से बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ, कि इससे कोई फर्ट नहीं पड़ता कि आपके जीवन में क्या होता है, आपको पता होना चाहिए कि इसे फाइदे में कैसे बदला जाए, नुक्सान में नहीं, क्योंकि आपके साथ जो हो सकता है, आप उसे 100% कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप इसे जो बनाते हैं, वो 100% आ इस्तिमाल करें,